नेता का कोई बयान सामने नहीं आया लेकिन अब जब ये दावा किया जा रहा है कि वहाँ पर शिवलिंग पाया गया है सर्वे की टीम से दावा किया जा रहा है उसके बाद बीजेपी के एक विधायक बोले हैं और कौन बोल सकता है हरी भूचन ठाकुर बचौल के अलावा जी हाँ बोले हैं बहुत कुछ बोले हैं एक करके सिलसलेवार तरीके से बताएंगे आपको अक्सर वो बयानों को लेकर सुर्खि में रहते हैं और उनका ये कहना है कि केवल काशी विश्वनात की बात नहीं है अतीत में भी आनि बीते समय में भी इतिहास में भी हमारे देवी देवताओं के साथ शड़ेंत्र हुआ है बचौल ने AIMIM के नेता असदुद्दीन OVC के बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि OVC सहब सुपर जिन्ना ना बने उन्होंने कहा कि चाहे काशी मतुरा की बात हो या अन्य की सभी को हम प्राप्त करके रहेंगे क्या मतलब है हरी भुशन ठाखुर बचौल के इस बयान का उनके बयान किस तरह से सामने आते हैं आखर पार्टी का शीरश नित्रित उनके ऐसे बयानों पर कुछ रियक्ट क्यों नहीं करता है इससे पहले भी आपको बताने दो दिन पहले भी एक बयान हरी भुशन ठागुर बचौल की तरफ से दिया गया जिसमें उनके दिये गए बयान को उनहीं की पार्टी के नेता उनकी निजी राय बता रहे थे लेकिन हरी भुशन ठागुर बचौल को किसी भी रूप में डाट फटकार या कुछ नसीहत नहीं दी गई आला कमान की तरफ से मस्जिद है और रहेगी इंशालला हुटाला सुबह खियामत तक ग्यानवापी मस्जिद मस्जिद थी और जब तक अल्ला दुनिया को काइम रखेगा मस्जिद रहेगी इंशालला हुटाला ग्यानवापी में सिवलिंग मिला है ग्यानवापी का अर्थ होता है ग्यान का कुवाँ ग्यान का कुवाँ ओवी सी साहिब सूपर जिन्ना नहीं बने वो मंदिर था विसस्वर भगवान का मंदिर रहेगा और ती सज्जार ऐसे मंदिर हैं जो सौपना परेगा अभी तो ज भाकी है कासी सारा देस बाकी है माननिय बिधायक बाचौल जी इसी तरह के बयानों के लिए ही बेचैन रहते हैं और ये भासाई आतंक ना फैलाएं ये देश हिंदू, मुस्लिम, सीख, हिसाई हम सब हैं भाई भाई सिवलिंग जी के बारे में बात करते हैं उनको पता होना चाहिए कि देवों के देव महादेव तो बिस पान करते थे, अमरित को दान करते थे और ये बीजेपी के लोग ये तो अमरित अपने पी रहे हैं अब इस जनता को पिला रहे हैं कहीं ने कहीं लग रहा है कि 2024 की तैयारी कर रहा है कि सत्ता से जब निकलेंगे तो मंदिर के बाहर बैठेंगे तो इस तरह का बयान इनको यही परदर्शित करता है कि आगे कब अभी से देखके घबराये हुए और मंदिर मस्जिद की बात करते है रोजगार की बात नहीं करते है महंगाई की बात नहीं करते बिहार में इतना भरस्टा चार बढ़ा हुआ है लोगों किया दिन हत्तिया है यह सब बात क्यों नहीं करते हैं लोग आपको इस चीज के लिए चुनके बेज़े हैं मंदिर बनाने के लिए नहीं अगर हरी भुशन ठाकूर जी को लगता है कि किसी मस्जिद के नीचे मंदिर दबा हुआ है तो हरी भुशन ठाकूर जी मीडिया में क्यों बयानबासी करते हैं बिहार में भी उनकी सरकार है केंडरे भी उनकी सरकार है सरकार के सामने जाकर गुहार लगाएं कोट हैं न्याले म जाएं इस तरीके का बियान दे करके सुर्खियों में बने रहने वाले वैक्ति की जगा बिहार विधान सबा नहीं पागल खाना है मैं मननी मुखंती निफिश्क मार्जी संद्रोत करता हूं कि ऐसा समाजिक सौहाद बिगारने वाले विधायत के उपर में अविलंब आते हैं और कहीं न कहीं असफे के बाइजेटाओं के लिए वा यह जेद्यू हरी फूर्ट ह। ठाकोर। बाचंग करते हों how to beलते हुए नहीं जाता और इसके बाद बाद ऐसे बयान है और खास तोर पर बीजेपी के कई नेताओं ने दिल्ली से लेकर पटना तक पर्तिक्रियाएं दी हैं, लेकिन हर भुषन ठाकुर बचौल ने जिस तरह से बयान दी आया है, उस तरह का बयान बीजेपी के किसी नेताओं ने नहीं दिया है, वहीं आर्डीडी और कॉंग्रेस अब उसके तरफ से ठाकुर बचौल के बयान को लेकर जिस तरह से पर्तिक्रिया आई है, उसको लेकर अब कहा दा सकता है, कि अब एंडिये में ही बचौल के खिलाफ आवाज उटने लगी है, लेकिन अब सवाल ये है कि इस बयान को जिस तरह से बीजेपी अब पार्टी का बयान मानती है, या उनका नीजी बयान है, अभी इस पर बीजेपी ने कुछ नहीं कहा है, जी. मैं उसी की बात का आप से जानना चाह रहा था कि जेडियू की भले ही कोई प्रतिक्रिया नहीं आयों, लेकिन हिंदुस्तानी आवाम मुर्चा, उनके प्रवक्ता दानिश रिजवान का ये कहना कि बचौल ऐसे बयान क्यूं दे रहे हैं, जाई ए अदालत में, और ऐसी उल हरी भूशन ठागूर बचौल हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं, हरी भूशन जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है, जी बिहार जहार करना है, जी जी आज बयान आपका सुना, एक बार थोड़ा फिर से सुनाईए, फिर अगला सवाल आप से लेते हैं, क्या ग्यानवापी परिसर को लेकर आप कह रहे हैं, सारे मंदिर जो रहे होंगे इतिहास में जैसा आपका मानना है, आपने बहुत इतिहास पढ़ा हुआ है, तो उस लिहास से सब वापस आप लेंगे, बिहार में कौन-कौन से ऐसे मस्जिद या ऐसे स्थल हैं, जिनको आप मांने को बिहार के बताई हैं, विहार के बताहिए हैं. खिरो को लिर्धार लाना चाहिए हैं. और थे 30,000 मंदिर हैं संकुन देश में जिनको तोर करके मफजित बना दिया गया वह अरंजे के जबाने में बावर के जबाने में हमारे जो भी पुजनी और प्रसिद दो तीन मंदिर है उसको दे दे अन्य था 30,000 मंदिर हम लेंगे दक देश रिज्वान को जानते हैं अब हिंदुस्तानी आवब मोर्चाप के सही होगी पाटी के जानते हैं तो वह आपको कहने की पागल खाने बेज़े देना चाहिए पागल खाना जाना थे, इस पागल सब बंड़ेका देखने ही रहा है, देखासी में क्या हुआ है जिaci खाना में जिञे जैखाहने में, पागल खाना तो ऊलग जाएगा जो दिन बार बार दिन पाट बार बार को काली दता है अच्छा यह वाकबर काता है कि वाला अधार से साथ है दूसरा कोई पूजीनिया नहीं है पागल खाने को उलग जाएंगे तो कि की सब्तात आ रही है सामने क्यों नहीं जाने देना तो सर्वेर को बीटर मैं एक चीज आना चाहरा हूँ बचौल साब ये तो अदालत का काम है सर्वे वो करवा रहे हैं जो भी प्रक्रिया है वो चल रही है ये इस तरह की बाते रखना कितना जायज है बड़ा अच्छा लगेगा कि जहां पर आप विधायक है आपने वहां पे लोगों के लिए कितन सब्सक्राइब करें अब ये सब्सक्राइब करता हूं कि आप बने रहेंगे मारे साथ मृति ने तिवारी जी आपने बचौल साहब का बयान सुना उनका कहना है कि बिहार में भी ऐसे कुछ परिसर हैं ऐसे स्थल हैं जहां पर हम वापस मंदर लेंगे और इतिहास में जो उनके साथ नाइंसाफी हुई है वो दूर करेंगे देखिए माननिय विधायक बचौल साहर तो इसी तरह के बयान देने के लिए बेचैन रहते हैं तो सब दिखता ही है लोगों को तो हम समझते हैं कि उनको तो ये डर सता रहा है कि बीजेपी की सथा कहीं चली जाएगी बिहार में तो और बेचैनी बढ़ेगी तो जो सब्सक्ता में रख करके उनीस लाख रोजगार क्या हुआ बरस का चार्ज पत्रसों करोड का पूल उड़ गिया हवा में अपराद पर महगाई पर ये सब पर भी बचौल साहर अगर बयान देंगे सब ना उनका च्छेतर का जंता भी वोट की राजनीती है यह यह सॉइमान की राज देती है अच्छा अपीस में तो हमारे सॉइमान को कुटवा गया उसको फिर से ब्राव प्रापिस करने की राज नेती है यह लोग बहुत बंगे लावत में सब्सक्त नहीं का प्राइब हनुमाद अभी आप सीव जी पर अहरुमान जी पर भगवान स्री रामपर बोलते हैं तीव जी ने 120 पाम किया था आपको पता है ना पंगार जी जो आपको भगवान भी मात नहीं करेंगे नौजवान हमें के पाप है बगवान आपको मात नहीं करेंगे इस रोजनुद्र आप रिसेश कराते हैं भगवान पर लेकिन भगवान जी ये कहां जा रहे हैं कि आप जो है बानी से दीश पिलाएए जनता को राम राजवार ना जो जो समाद भर्मान को भूल जाएन अपने आरब जो आपको आपको जोड़ जो आपको जोड़ पूल ज प्रदेश के लोग भी इस वक्त आपको सुन रहे हैं हम सोचल मीडिया पर भी आपके इस बयान को बहुत जादा चलाएंगे कि हरी भूश ठाकुर जी ने अपने क्षेत में क्या काम किया अपने क्षेत में पछले 6 महिनों में क्या काम किया और ये ब मैं बेरोजगारी की बात नहीं कर falar है क्या रोजगार की बात कर रहा हूं अगली बार आपसे मैं बात करेंगे हमारी टीम बात करेंगी तो बिहार के ज़रा ढूंड लीजे वो कौन-कौन से मंदिर रहे होंगे इतिहास में ज़रा थोड़ा सा देखीएगा अपनी एसाई आप क्या दो हैं और बताईएगा बिहार में कौन से हैं और वहाँ पर कहां आप धरना देने जा रहे हैं कहां प्रदर्शन करने जा रहे हैं बड़ा अच्छा लगेगा आपके समाज के लोगों आपका जादा बात आपसे नहीं कर पाए क्योंकि हरी भुषन ठागूर बचौल खुद रहे हैं